आरआरआर की ग्लोबल सक्सेस के बाद जूनियर NTR ने अपनी अगली फिल्म ntr 30 की शूटिंग शुरू कर दी है। इस फिल्म में जूनियर NTR के साथ बॉलीवुड अभिनेत्री Janhvi Kapoor लीड रोल में नजर आएंगी और इसी के साथ तो उनका ये साउथ डेब्यू होगा। इसके अलावा पिछले कुछ दिनों से खबर आ रही थी ntr 30 के साथ एक और बॉलीवुड अभिनेता अपना साउथ डेब्यू कर सकते हैं और वो है अभिनेता सैफ अली खान। लेकिन अब खबर आ रही है कि सैफ अली खान ने जूनियर ntr 30 के आकर्षक ऑफर को ठुकरा दिया है। कहा जा रहा था कि ntr 30 में सैफ को विलेन का रोल ऑफर किया गया था, जिसे करने से उन्होंने साफ मना कर दिया है। ये एक एक्शन पैक्ड फिल्म है जिसमें विलेन का रोल भी काफी दमदार था। मेकर्स इस रोल के लिए सैफ अली खान को परफेक्ट चॉइस मानते थे, लेकिन सैफ अली खान ने इस रोल को करने से साफ तौर पर मना कर दिया है। जनता गैराज की शानदार सफलता के बाद जूनियर NTR के साथ ntr 30 निर्देशक कोरताला शिवा की दूसरी फिल्म होगी। अंतर्राष्ट्रीय स्टंट निर्देशक केनी बेट्स फिल्म के अधिकांश एक्शन दृश्यों को कोरियोग्राफ करेंगे। अतीत में केनी बेट्स ने ट्रांसफॉर्मर, रैम्बो आदि जैसे अंतर्राष्ट्रीय प्रोजेक्ट्स पर काम किया है। निर्देशक कोराताला शिवा यह सुनिश्चित करने में कोई कसर नहीं छोड़े हैं कि ntr 30 सबसे बड़ी और बेहतरीन फिल्म है, जबकि वो पहले से ही इस प्रोजेक्ट पर अपनी ड्रीम टीम के साथ एक साल से अधिक समय से काम कर रहे हैं। केनी बेट्स इस प्रोजेक्ट के लिए बोनस होंगे। ntr 30 युवा सुधा आर्ट्स द्वारा निर्मित और एनटीआर आर्ट्स के बैनर तले नंदमुरी कल्याण राम द्वारा प्रस्तुत एक बहुप्रतीक्षित फिल्म है। यंग टाइगर NTR जूनियर अभिनीत कोराताला शिव द्वारा निर्देशित अनिरुद्ध द्वारा संगीत के साथ फिल्म 5 अप्रैल 2024 को तेलुगु, तमिल, हिंदी, कन्नड़ और मलयालम सहित कई भाषाओं में रिलीज होने के लिए तैयार है। आपको फिल्म का कितना इंतजार है हमें फटाफट से बताइए कमेंट सेक्शन में, और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मुझे यानी श्रुति को दीजिए इजाजत। नमस्कार।